हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ।
नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए बनाने जा रही हूँ detoxwater. आप सब जानते होंगे बहुत टाइप का detoxwater होता है और ये वेट लूज़ करने में, साथ ही साथ आपकी स्किन को ठीक करने में, आपका डाइजेशन को ठीक करने में, एनर्जी लेवल को, इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए बहुत ही ज़्यादा ये हेल्दी होता है और लाभदायक होता है। बालों के लिए भी, नेल्स के लिए भी, यानी कि ओवरऑल आपके पूरे बॉडी सिस्टम के लिए detoxwater बहुत अच्छा होता है। इसे आप सुबह उठने से सुबह उठने के बाद में चाय नाश्ता लेने से पहले खाली पेट लें। और मैं आपके साथ ये इसलिए शेयर कर रही हूँ क्योंकि आ, मैंने खुद भी इसका काफ़ी लंबे समय तक सेवन किया है और मैंने करीब पंद्रह किलो तक वज़न इससे लूज़ किया है बिना किसी एक्सरसाइज के। और थोड़ा सा डाइट को कंट्रोल करके मैंने अपनी डाइट से शुगर, राइस, ऑयल और जंक फूड ये सब तीन महीने के लिए हटा दिया था। तो मैं आज आपको तीन तरह के बताऊंगी। detoxwater बनाना बहुत इजी है, फटाफट बन जाते हैं। और तीनों detoxwater में हम गुनगुने पानी का इस्तेमाल करेंगे, यानी कि वार्म वाटर का। तो सबसे पहले हम पहला वाला तरीका शुरू करेंगे। सबसे पहले हम इसमें पानी डालेंगे। ये हल्का सा गर्म पानी है, यानी कि वार्म वाटर। तो सबसे पहला जो हमारा होगा detoxwater वो होगा apple and cinnamon detox water. मैं ये भी बताऊंगी आपको इसको लेना कैसे है, बनाना कैसे। मेरे पास यहाँ पर एप्पल है। एप्पल को एकदम पतले स्लाइसेस में काटना है आपको, जितने पतले काट सकते हैं। और अगर आप पूरे परिवार के लिए बनाने वाले हैं या ज़्यादा लोग पीने वाले हैं तो एक लीटर पानी के साथ में आपके एक ये जो सेब है ये चला जाएगा। इसके एकदम पतले पतले चिप्स या स्लाइसेस काटने हैं, जितने पतले आप काट सकती हैं। तो मैं इसमें बस इतना ही यूज़ करूँगी। और ग्लास बड़ा है तो चाहे तो अगर नहीं आ रहा है तो ऐसे ही डाल दें, जग है तो छोटा बर्तन है, बारीक काट कर डालें। बारीक का मतलब है इसके दो टुकड़े आप कर सकते हैं। तो ये हमारा सेब चला गया है, अच्छे से इसको धुल लिया था। अब हम डालेंगे इसमें सिनेमन। अब यहाँ पर देखिए, चूँकि मैं यूज़ करती हूँ रेगुलर, इसलिए मैंने सिनेमन यानी दालचीनी का पाउडर यहाँ पर बना के रखा हुआ है। आप इसको धूप में दालचीनी को सुखा लें अच्छे से और मिक्सी में डालकर इसे पीस लें और छान कर इस्तेमाल करें। तो आज मैं आपको ये बता रही हूँ, जो ये मेरे पास सिनेमन है पाउडर, आधा चम्मच सिनेमन का पाउडर लेंगे और अच्छे से इसे घोल देंगे। दालचीनी का पाउडर बहुत ही चमत्कारिक होता है वजन को लूज़ करने के लिए।
ये आपका तैयार है, लेकिन अभी ये पीने के लिए तैयार नहीं है। इसे आप, क्योंकि हमने हल्का गर्म पानी लिया था, आधे घंटे के लिए छोड़ें, जिससे कि सेब का और ये दालचीनी का जितना भी फ्लेवर है, जितने भी इसके अच्छे अच्छे तत्व हैं, वो सब पानी में आ जाएं। इसके बाद में आप इस पानी को सुबह अच्छे से ब्रश वगैरह करने के बाद, फ्रेश होने के बाद में एक ग्लास डेली इसे पिएं और पॉसिबल हो सके तो गुनगुने पानी के साथ ही पिएं इसको, तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। तो ये हमारा पहला detox water रेडी है। ध्यान दीजिए, गुनगुने पानी में आधा घंटे के बाद ही इस्तेमाल करना है। अब हम दूसरा वाला बनाएंगे। ये जो detox water है ये बनेगा लेमन और मिंट फ्लेवर। लेमन और मिंट दोनों ही बहुत बढ़िया होते हैं। तो हम कुछ एक ग्लास के लिए चार पांच लेमन की पत्तियां, सॉरी मिंट की, पुदीने की पत्तियां इस तरह से तोड़कर डाल देंगे इसमें, और आधा नींबू का जूस डालेंगे, ये भी गुनगुने पानी में। नींबू का रस इसमें ले लेंगे। और नींबू आप जानते ही हैं, ये तो वेट लूज़ में वैसे भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अच्छे से मिक्स कर दीजिए इसको और आधा घंटे के लिए छोड़ दीजिए, फिर आप पीजिए। आप इसको डेली पी कर देखिए, फिर आप बताइएगा एक डेढ़ महीने में आपको बहुत चमत्कारिक फ़ायदे होंगे और इसका कोई नुकसान भी नहीं है। अगर आपको कोल्ड वगैरह है, जुकाम है, तो फिर लेमन को आप अवॉइड करें। अब मैं बनाऊंगी तीसरा detox water. हम डालेंगे इसमें कुछ खीरे की स्लाइसेस। खीरे को छीला नहीं है, ऐसे ही डाल देना है। चाहे तो आप इसमें भी नींबू मिला सकती हैं। अदरक का टुकड़ा है जिसे अच्छी तरह से छील लिया है। अब इसे हम कद्दूकस कर लेंगे। एक ग्लास पानी के लिए आपको सिर्फ एक चौथाई अदरक ही लेनी है। बहुत ज़्यादा कड़वा नहीं करना है कि आप पी ना सकें। और अब इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। तीनों detox water रेडी हैं, जिन्हें आप गुनगुने पानी में बनाएं और आधे घंटे के बाद यूज़ करें। तो एप्पल वाले detox water को हम एप्पल की एक स्लाइस से इस तरह से गार्निश कर देंगे और कुकुम्बर वाली को हम कुकुम्बर से गार्निश कर देंगे। और जो मिंट एंड लेमन वाली है उसे आप चाहे तो लेमन से गार्निश करें या फिर मिंट की एक बड़ी सी स्प्रिग इस तरह से रख दीजिए। और आपके detox water देखिए कितनी आसानी से तैयार हैं। इनका सेवन ज़रूर कीजिए, मैंने किया है तो मुझे बहुत अच्छा इसका रिजल्ट मिला है। सो मैं चाहती हूँ कि आप लोग भी इसका सेवन करें। ठंडे पानी का इस्तेमाल इसीलिए नहीं करना है, गर्म पानी आपकी पाचन शक्ति को भी अच्छा करेगा, साथ ही साथ आपकी स्किन के लिए भी बेनिफिट होगा और आप इसे सर्दियों में भी बनाकर पी सकते हैं। अभी लॉकडाउन चल रहा है सभी जगह, तो लॉकडाउन में हम सभी लोग पूरी पकवान पे बहुत ध्यान दे रहे हैं, जंक फूड बहुत घर पे बना के खा रहे हैं, तो वेट ऑब्वियसली बढ़ गया होगा क्योंकि मेरा भी वेट बढ़ गया है। तो बहुत ज़रूरी है, शुरू कर दीजिए ये detox water लेना।
आप दिन में एक ग्लास से दो ग्लास तक आप आसानी से आराम से ले सकते हैं या जितना पचा पाएँ। अगर आपको इसका कोई साइड इफ़ेक्ट यानी कि आपको सूट नहीं कर रहा है तो आप इसमें से कोई भी detox water चेंज भी कर सकते हैं, यानी कि लेमन वाला हटा दीजिए, खीरे वाला आप ले लीजिए या फिर नॉर्मल गुनगुना पानी आप लीजिए। मुझे उम्मीद है कि आज की ये वीडियो आपको बहुत काम की लगी होगी, आपको पसंद आई होगी। तो आप अपनी सेहत का ज़रूर ख्याल रखिए इस तरह से। सो उम्मीद है आप इसे बनाएंगे और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। इसी तरह से अच्छी अच्छी सी वीडियोस आपको मिलती रहेंगी, यूज़फुल वीडियोस। और कमेंट बॉक्स में जाके प्लीज़ अपना एक कीमती कमेंट ज़रूर छोड़ दीजिए कि आपको ये वीडियोस कैसी लगी, आइडिया ये मेरा कैसा लगा। और मैं चलती हूँ अभी फ़िलहाल, और बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। अपनी सेहत का ध्यान रखें, अपने घर पर रहें और थैंक यू वेरी मच।